Good morning students. Class 6th, subject English reader, poem. Students, आज हम सेकंड पोएम करेंगे the world is at peace, विश्व शांति की स्थिति में है। Second poem, look at the picture given below, what do you think it means, discuss in pairs. इस पिक्चर को आप देखिए, आप क्या समझते हैं इसके बारे में? जो ये पोएम है इसका नेम है the world is at peace. हमारा जो संसार है, हमारा जो विश्व है, वो शांति की स्थिति में है। Now we are going to start our poem. First stanza, tell all your fathers and tell all your brothers, tell all your sisters and mothers and lovers, tell all the people you meet in the street, the fighting is over, there's no need to weep. अपने सभी फादर्स को बताइए, अपने सभी भाइयों से कहिए, अपने सभी बहनों से, अपनी मदर से और अपने प्रेमियों को, सभी को बताओ कि सड़क पर मिलने वाले, tell all the peoples you meet in the street, सभी जो आपको सड़क पर मिलते हैं उन सभी लोगों को बताइए। क्या बताइए कि हमारे सड़क पर मिलने वाले सभी लोगों को बताइए कि लड़ाई ख़त्म हो गई है, अब रोने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमारा जो विश्व है अब शांति की स्थिति में है। Tell all the farmers who manage the land, tell all the armies to lay down their arms, tell all the sailors in ship overseas to come back to port, for the fighting has ceased. सभी किसानों को बताइए जो भूमि का प्रबंधन करते हैं, भूमि की देखभाल करते हैं, लैंड को मैनेज करते हैं, आप वाले सभी किसानों को कहो, सभी सेनाओं को कहो जो अपने हथियार डालने के लिए कहें, भाई वो अपने हथियार को नीचे डाल दें। विदेशों में जहाज़ों के सभी नाविकों को बंदरगाह पर वापस आने के लिए कहो और ये कहो कि अब लड़ाई ख़त्म हो गई है, ठीक है। Next stanza, tell all the teachers to open the schools, tell all the governments there are new rules, tell all the makers of cannons and guns their job is redundant, the peace has begun. सभी टीचर्स को कहो स्कूल खोलें, सभी सरकारों को बताओ कि नए नियम हैं जो तोपों और तोपों के निर्माता, जो तोप बनाने वाले हैं, उनके निर्माण करने वालों को बताओ कि उनका काम जो है बेईमानी।